कर्नाटक और हिमाचल विधानसभा चुनाव में जबरदस्त जीत और लंबी और सफल भारत जोड़ो यात्रा से कांग्रेस का जोश हाई है। कांग्रेस के इस जोश को ताजा चुनावी सर्वे ने और बूस्ट कर दिया है। विधानसभा चुनावों को लेकर जो ओपिनियन पोल सामने आए हैं, उनमें कांग्रेस का बेहतरीन प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। लेकिन इस रिपोर्ट में हम 2023 के चुनावी राज्यों से अलग एक और राज्य की बात कर रहे हैं। देश के दूसरे सबसे बड़े इस राज्य में भी कांग्रेस को फायदा मिलता नजर आ रहा है। सर्वे कांग्रेस के ग्राफ को तेजी से बढ़ता दिखा रहे हैं। हम बात कर रहे हैं महाराष्ट्र की। 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर हुए सबसे ताजा सर्वे में महाराष्ट्र में कांग्रेस तगड़ी छलांग लगाती नजर आ रही है। India tv CNX के सर्वे के मुताबिक महाराष्ट्र की 48 सीटों में से बीजेपी अब की बार 22 सीटें जीत सकती है। इसके अलावा शिंदे वाली शिवसेना चार सीटें जीत सकती है, अजीत पवार वाली एनसीपी दो सीटें जीत सकती है। वहीं सर्वे के मुताबिक महाराष्ट्र में कांग्रेस का नौ सीट जीतने का अनुमान है, जो कि पिछले चुनाव के मुकाबले आठ ज्यादा है। इसका मतलब महाराष्ट्र में कांग्रेस को बड़ा फायदा होने वाला है। इसके अलावा शरद पवार वाली एनसीपी तीन सीटें जीत सकती है। उद्धव ठाकरे वाली शिवसेना को आठ सीटें मिलने का अनुमान है। वोट शेयर की बात करें तो बीजेपी का वोट शेयर बत्तीस फीसदी रहने का अनुमान है। शिंदे वाली शिवसेना का वोट शेयर दस फीसदी, अजीत पवार वाली एनसीपी का वोट शेयर पांच फीसदी रह सकता है। इसके अलावा कांग्रेस का वोट शेयर पंद्रह फीसदी, शरद पवार वाली एनसीपी का वोट शेयर बारह फीसदी और उद्धव ठाकरे वाली शिवसेना का वोट शेयर पंद्रह फीसदी रहने का अनुमान है। बीते जुलाई में विधानसभा चुनाव को लेकर हुए सर्वे की बात करें तो Zee news MATRIZE के ओपिनियन पोल में महाराष्ट्र में बीजेपी और शिवसेना शिंदे गुट के गठबंधन को छियालीस फीसदी वोट मिलने का अनुमान है। वहीं महाविकास अघाड़ी यानी कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना उद्धव गुट को पैंतीस फीसदी वोट मिल सकते हैं, जबकि एमएनएस को तीन फीसदी वोट और अन्य को सोलह फीसदी वोट मिलने का अनुमान है। सीटों की बात करें तो ओपिनियन पोल के मुताबिक बीजेपी गठबंधन को एक सौ पैंसठ से एक सौ पिचासी सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं कांग्रेस गठबंधन यानी महाविकास अघाड़ी को अट्ठासी से 108 सीटें मिल सकती हैं। ओपिनियन पोल में एमएनएस को दो से पांच सीट और अन्य को 12 से 22 सीटें मिलने का अनुमान है। सर्वे के मुताबिक अकेले बीजेपी को 121 से 131 सीटें मिल सकती हैं। एकनाथ शिंदे वाली शिवसेना गुट को 44 से चौवन सीट मिल सकती है। वहीं महाविकास अघाड़ी में शामिल उद्धव ठाकरे की शिवसेना को 8 से 18 सीटें मिलने का अनुमान है। कांग्रेस को उनचालीस से उनचास सीट और एनसीपी को इकतालीस से इक्यावन सीट मिल सकती है। एमएनएस को दो से पांच सीटों पर संतोष करना पड़ सकता है, जबकि अन्य को 12 से 22 सीटें मिल सकती हैं। इस सर्वे के हिसाब से भी कांग्रेस पहले के मुकाबले फायदे में नजर आ रही है। इसके अलावा 2019 में हुए विधानसभा चुनाव की बात करें तो दो सीटों की विधानसभा में बीजेपी ने सबसे ज्यादा 105 सीटें जीती थी। छप्पन सीटों के साथ दूसरे नंबर पर शिवसेना रही। एनसीपी को चौवन सीटें मिली, जबकि कांग्रेस चवालीस सीट जीतने में कामयाब रही। वहीं 2019 के लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र की बात करें तो बीजेपी ने 48 में से 23 सीटें जीती थी, जबकि शिवसेना ने 18, एनसीपी ने 4 और कांग्रेस को सिर्फ एक सीट मिली थी। वहीं वोट शेयर की बात की जाए तो बीजेपी का वोट शेयर सत्ताईस दशमलव आठ फीसदी रहा था, जबकि शिवसेना तेईस दशमलव पांच फीसदी वोट शेयर के साथ दूसरे नंबर पर रही थी और कांग्रेस का वोट शेयर सोलह दशमलव चार फीसदी रहा था। इन सभी आंकड़ों पर गौर किया जाए तो महाराष्ट्र में बीजेपी की स्थिति मजबूत है। उसके बाद शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस का नंबर है। 2019 के विधानसभा चुनाव के बाद शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस ने मिलकर सरकार बनाई थी, लेकिन शिवसेना से एकनाथ शिंदे की बगावत के बाद सत्ता पलट गई। शिंदे और बीजेपी ने मिलकर सरकार बना ली। इसके बाद हाल ही में महाराष्ट्र में एक और बड़ा घटनाक्रम हुआ। एनसीपी में बड़ी टूट सामने आई। अजीत पवार अपने कई विधायकों के साथ शिंदे सरकार में जा मिले। महाराष्ट्र में अगले साल लोकसभा और विधानसभा चुनाव दोनों होने हैं। देखना होगा अब की बार जनता किसको सत्ता की कुर्सी तक पहुंचाती है। News Tak ब्यूरो।